अद्याय चाली, माफ करन वाला एक हा, मीम दो एक किताब कुरान, दा उतरनाव सल्लाह वल्लो है जहडा वड़ा जोरावर अते सब कुझ जानन वाला है तिन गुनाहान नू बक्षन वाला अते तौबानू कबूल करन वाला है करड़ी सजा देन वाला अते वड़ा दाता दातार है, उस अल्लाह तो छुट होर कोई, सच्चा, इशट नहीं, सार्याने उसे वल मुर जाना है चार अल्लाह दियां आयता, कुरान बारे केवल इनकारी ही चग्रदे हन सो ओना, इनकारियां, दी शहरां विच चल्लत फिर्थ तोहानू किसे तोखे विच ना पादे वे पांजेहना, मक्के वालियां, तो पहला नूह दी कौम ने अते उस दे मगरों दूजियां कौमा ने वी, पैगंब्रानू चुठलाया सी हर उम्मत ने अपने रसूलनू गरिफ्तार करंदा इरादा कीता आते ओना नालन हक का चगड़ा कीता ता जो हक नू चूठ राही निमा विखाया जावे फेर मैंने पाव लाहने एक दिन ओनानू नप लिया सो वेखो, मेरे वलों ओनानू केहो जेही सजा दिती गई चे इसे तरह ओना लोका उत्ते तोहाडे रब्दा हुकम टुकमासिद होया जिनने रसूलन दा इनकार कीता सी निर्संदेह ओ सब नरकी हन साथ जेहडे फृरिष्ट्याने रब्दे अरश्ट सिंगासन नू चुक्या होया है अते ओ जेहडे उस दे आले दो आले सेवा लई रहन देहन ओ अपने रब्दी शलागा दे नालो नाल उस दी पाकी ब्यान करदेहन तो उस ते इमान रख दे हान ते इमान वाल्याले बख्षिश दियां द्वामा कर दे हान। ओ आखदे हान कि हे साड़े पालन हार तो अपनी मेहर ते ग्यान सद का हर चीज ते चाया होया है। सो तो उना लोकानू बखश दे जहडे तौबा कर दे हन अते तेरे वल आउन वाले राह ते चल दे हन तो उना नू नरक दे अजाब तो बचा ले आठ फृरिष्टे अर्दास कर दे हन हे साडे रब्बा तू उना इमान वाले नू सदीवी बागा विच दाखल कर जिसदा तू उना नू बचन दित्ता होया है ते उना दे पयो दादे पत्निया ते उलादान विचो वी जहडे नेक अमल कर दे हन सवरग विच ले जा बेशक तू ही जोरावरते हिकमत वाला है 9. एवी बेंटी है कि इह नं इमान वाले नू बुराईया तो बचा के रख सची गलता है है कि उस दिन क्यामत वेले तैने जिस नू बुराईया दी सजा तो बचा लिया हकाकिकत विच तैने उस उत्ते रहिम कीता यू वड़ी कामयाभी ह एक सिफर बेशक जिना लोका ने कोफर कीता सी ओनानू पुकार के आख्या जावेगा कि आज तोहानू जिन्ना परा गुसा अपने आप ते आ रहा है इस्तो कि ते वद अल्लाहनू तोहडे ते गुसा उस समय ओंदा सी जदों संसार विच तोहानू इमान लियाओन ले केहा ज पर तुसी इंकार कर दिन्दे सी एक एक फेर ओ काफिर आखंगे केहे साड़े पालन हार तू सानू दो वारी मौत दित्ती अते दो वारी ही जीवन दित्ता असी अपने गुनाहान दा इकरार कर दे हां कि हुन इस नरक विच्चो बचन दा कोई रस्ता है एक दो उत्तर विच्च किहा जावेगा कि तुहानू ए अजाब सजा इस लई है कि जदो तुहानू को एक आलाह वल बुलाया जानदा सी ता तुसी तोहीद दा इंकार कर दे सी जे उस अल्लाह दे नाल किसे नू शरीक कीता जानदाता तुसी उस शरीक नू मन लेंदे सी उन्ता एक सजादा हुकम उस अल्लाह वलो है जो सरवुचते महान है एक तिन उहियोता अल्लाह है जहडा तोहानू अपनिया निशानिया विखाउंदा है अते तोहाडे लई अकाश तो रिजक पेजदा है पर इहना निशानिया तो सिख्या केवल उहियो व्यक्ति लेंदा है जहडा अल्लाह वल मुराउंदा है एक चार सो, हे नबी, तुसी अल्लाह लई अपनी बंदगी नू विशेश कर दे होए उसे नू ही, मदद लई पुकारों पावे काफिरानू किनना ही पैडा लगे एक पांजो, अल्लाह उच्छे दर्जियां वाला अते अरश, तखत दा मालिक है, ओ अपने बंद्यां विच्चो जिसते चाहुंदा है अपने हुकम नाल वही पेजदा है ता जो ओ नबी लोकानू मिलनी वाले दिन क्यामत तो डरावे एक च्छे जिस दिनों सारे कब्रविच्चो बाहर निकल आउंगे अते ओना दी कोई भी गल अल्लाह तो लुकी होई नहीं रहेगी, उस दिन ओना तो पुछया जावेगा के आज पात्षाही किस दी है उत्तर दिता जावेगा केवल एक को एक सरव, सतावान अल्लाह दी ही है एक सत्ता जहार एक जान नू उस दी करनी दा बदला दिता जावेगा, आज किसे ते कोई जुलम नहीं होवेगा बेशक अल्लाह छेती ही हिसाब लेन वाला है एक आठ हे नबी तुसी इहना लोका नू नेड़े आउन वाले दिन तो डराओ जदो काल जे मूनू आ रहे होंगे उस दिन जालमादा ना कोई सहाई होवेगा ते ना कोई सिफार्शी होवेगा के जिस दी गल मननी जावे एक नौ ओ अल्लाः चोरी चोरी वेखन वालिया नजरानू अते दिला विच लुकियां हुईयां गल्लानू जाणदा है दो सिफर अल्लाः हक अनुसार्ण्या करेगा ते जिनानू ओ काफिर लोक उस अल्लाः नू छड के पुकार दे हन ओ कोई वी फैसला नहीं कर सक दे चीजनू वेखन वाला है दो एक कि ओ इनकारी लोक तरती ते तुरे फिरे नहीं कि ओ वेख लेंदे कि ओ ना तो पहले इनकारियां दा अंत किवे होया सी ओ शक्ती विच वी अते तरती उत्ते अपनिया निशानिया छड़न विच वी इहना नालो किते वादू सन फेर अल्लाह ने ओनानू ओना दे पापा कारण नप लिया ते ओनानू अल्लाह दे अजाब तो बचाउन वाला कोई नहीं सी दो दो एत सजा ओनानू इस कारण होई सी कि ओना दे रसूल ओना कोल सपश्टे परतक निशानिया लेके आये सन पर उना ने सविकार नहीं कीता, आन्त अलाह ने उनानू नप लिया। बेशक कोहियो शक्तिशाली अते करड़ा अजाब देन वाला है। दो तिन नसी मुसानू अपने वल्लो नभीन होन दिया, निशानिया अते खुल लिया दलीला देके पेजया। दो चार जदो मुसा फिरौन हमान अते कारून वल आयाता उनाने आख्या की ओ मुसा ता जादूगर अते चूठा है। दो पंज फिर जदो ओ, मुसा, साडे वल्लो, पाव लाह वल्लो, ओना कोल हक, सच्चा दीन, लेके आयाता उनाने आख्या की जहडे वी इस मुसा दे नाल इमान लियाए हनो न दे पुत्रानू मार दियो अते तियानू जोंदिया रखो। पर इनकारिया दी ये चालता उक कही असफल रही। दो छे फिरोन ने अपने साथियानू आख्या की मैनू छट देो की मैं मुसा नू कतल करदमा। इस मुसा नू चाहिदा है की अपने रबनू मदद लई, बुला लवे। मैनू ता एवी डर है के ये तोहडा तरम ही ना बदल देवे जा देश विच कोई फसाद ही ना करा देवे। दो सत्त मुसा ने कहा की मैं हरे कुस हंकारे होये तो तोहडे रब दी शरन विचोंदा हां, जहडा पुछ गिच वाले दिन क्यामत ते इमान नहीं रखदा। दो अट फिरोंदे परिवार विचो एक मोमिन पुरश जिसने अपने इमान नू लुकाया होया सी, आखन लगया कि तुसी इस व्यक्तिनू केवल इसलई कतल कर दे हो कि ओ कहनदा है कि मेरा रब अला है अते तोहडे कोल तोहडे रब वलो नभी होन दिया खुल या दलीला ल अजाब दा कुछ हिसा तोहानू भी मिलेगा जिस दा ओ तोहानू वादा करदा है बेशक अल्लाह उस व्यक्तिनू सिद्धी राह नहीं विखाउंदा जहडा ना फर्मानी विच हदों टपन वाला होवे अते नाल ही चूठा भी होवे दोनों उसे व्यक्तिने आख्या है मेरी कौव अज राज तोहाडा ही है क्यूं जो तरती ते तुसी ही गलिब पारू हो फिर सानू अल्लाह दे अजाब तो कौन बचावेगा जे ओ साड़े ते आड़ेगा फिरौन बोलिया कि मैं ता तुहानू ओही ओ बचाओ वाला राह विखाउंदा हां जो मैं आप वेक रहा हां मैं ता पलाई वल ही तोहाड़ी अगवाई करदा हां तिन सिफर जेहडा व्यक्ति इमान लियाया सी उसने कहा के है मेरी कौम वालेओ वेनू ता इस गल दा डर है कि तोहाड़े ते ओही दिन दा अजाब ना आजावे जेहडा माडा समा होर उम्ता उत्ते रसूलानू चुठलाउन कारण आ चुकेया है तिन एक जिवे नूह दी कौम आग समूधते ओना तो बाद वाले लोकादा हाल होया सी अल्लाह अपने बंदियां उत्ते किसे प्रकारदा जुलम नहीं करना चाहूंदा तिन दो अते कहा के है मेरी कौम वालेो मैं तो हड्डे उत्ते उस पुकारन वाले दिन क्यामत तो भी डरदा हाँ तिन तिन जिस दिन तुसी पिठ विखा के पज्जोगे फेर तोहानू अल्लाह दे अजाब तो बचाउन वाला कोई नहीं होवेगा आते सची गल ए है कि जिसनू अल्लाही गुम्रा कर देवे उसनू कोई भी हिदायत देन वाला नहीं तिन चार बेशक इस मुसा तो पहला तोहडे कोल यूसुफ भी नभी होन दियां दलीला लेके आया सी फेर भी तुसी उसदे बारे शक विच ही रहे जो तोहडे कोल निशानिया ले आया सी इतों तक कि जदों यूसुफ दाकाल चलाना हो गया ता तुसी आख्यासी के ये तो मगरों अल्लाहून किसे रसूल नू नहीं पेजेगा अल्लाह उस व्यक्ती नू इसे तरह गुम्रा करदा है जहडा हदो टपन वाला है ते शक्की है तिन पंज जहडे लोक अल्लाह वलो आउन वालियां आयता निशानियां विच जिडियां उना कोल आया हन बिना किसे दलील तो ही चग्रदे हन उना दाए वतीरा अल्लाह ते इमान वालियां दिया नजरा विच गुसा चाढ़ हन वाला है इसे लिए अल्लाह हर हंकारे होए सरकश, बागी, दे दिल उत्ते ठपा ला दिन्दा है ता जो समझ सोच ना सके तिन छे फिरौन ने कहा के है हमान तु मेरे लिए कुछ अपवन उसार देता जो मैं उस उत्ते चड़ के गहां तीक पहुंच जावां तिन सत्त काश दिया राहां तीक पहुंच जावां ता जो मैं मुसा दे रबनू चात मार के वेख लवां बेशक मैं ता उसनू चूठा समझ दाहां इस तरह फिरौन लई उस दियां पैडियां करतूता शोबावान बना दित्तियां ते उसनू सिद्धे राहों रोग दित्ता गया ते फिरौन दी हरे एक चाल असफल होके रहे गई तिन आठ्ठो से इमान लियाउन वाले व्यक्ती ने कहा के है मेरी कौम तुसी सारे मेरे पिछे लगगो मैं तोहानू पलाई वाली राह वाल ले जावांगा तिन नो हे मेरी कौम वाले ओ ए संसारिक जीवन ता थोड़े समय लई है जद के सदालई पर लोग विछ ही रहना है चार सिफर जिसने वी कोई पाप कीता था उस पाप अनुसार ही उसनू बदला, सजा दित्ता जावेगा ते जिसने कोई नेकी कीती होवेगी पावेगी पावेओ मरद होवे पावे औरत पर हो इमान वाले ता इहो लोग सवरग विछ जानगे अते ओ नानू अंगिनत रिज दित्ता जावेगा चार इक कते उसने ये भी कहा के है मेरी कौम, मेरा इस विच की लाब है, मैं ता तुहानू नरक तो मुक्ती वल बुला रहा हां जद कि तुसी मैनू अग वल बुला रहे हो चार दो तुसी मैनू इस वल बुला रहे हो कि मैं अल्लाह दा इंकार करां अते उस दे नाल उसनू सांजी बनावा जिसनू मैं जानदा वी नहीं अते मैं तुहानू वड़े जोरावर ते बखशन हार इशट वल बुला रहा हां चार तिन्ने वी गल सच है कि तुसी जिना वल मैंनू बुला रहे हो नाताओ संसार विच पुकारंदे योग हान अते नाही आखिर्त विच ए गल वी लाजमी है कि साड़ा सब्दा परतना अल्लाह वल ही है अते निरसंदे ह हद्दानू टपन वाले पाव उलंगना कारी ही नरकविच जान वाले हन चार चार छेती ही पाव क्यामत वाले दिन तुसी मेरिया उना गल्लानू याद करोगे जो मैं तुहानू कहे रहा हां मैं अपना मामला अल्लाह दे हवाले करदा हां बेशक अल्लाह ता सारे बंद्यानू बेख रहा है चार पंज फिर असी ओना दिया पैडिया चाला तो उसी मान वाले नू बचा लिया अते फिरोनिया नू अते अंत करड़े अजाब ने केर लिया चार छे ओ अजाब नरक दी अग है जिस दे सामने ओनानू सवेरे शाम पेश कीता जान्दा है अते जिस दिन क्यामत आवेगी हुकम होवेगा के फिरोनिया नू अते अंत करड़े अजाब विच सुट देओ चार सत जदो ओ नरक विच एक दूजे नाल चगरणगे ता कमजोर ही ने लोक हंकार करन वाल्यानू आखणगे के असी ता संसार विच तोहाड़े पिछे लगगे होए सी की तुसी साथो नागदा कुझ पाग हटा सकदे हो चार आठ कमंडी लोक आखणगे के असी सारे ही इस आगविच साण रहे हाँ बेशक अल्लाह ने अपने बंदिया विचाले फैसला कर दिता है चार नौ जदो वो सारे लोक जहड़े अगविच होणगे ता वो नरक दे पहरेदारानू आखणगे के तुसी अपने रबनू बेंती करो के वो साड़े अजाब विच केवल एक दिन लई कमी कार देवे पंज सिफरो फरिष्टे पुछणगे की तुहड़े कोल तुहड़े रसूल खुल लिया निशानिया लेके नहीं आयसान। ओ नरकी आखणगे क्यो नहीं ओ फरिष्टे आखणगे के फेर तुसी अपने ही अल्लाह नू बेंती करो जद के काफिरां दियां सारियां बेंतिय वेरत ही जानगियां। पंज तिन बेशक असी मूसानू हिदायत तौरेत बक्षी अते बनी इस्राइल नू उस किताब दा वारस बनाया। पंज चार ए किताब अकल वाल्याली हिदायत ते नसीहत है। पंज पंज सो हे नबी तुसी सबर करो बेशक अल्लाह दा वादा सच्चा है। अपनिया पुल्लादी बक्षिश ली द्वामा मंगोवते सवेरे, शाम, हर वेले, अपने पालन हार दी वडेयाई दे नाल उस दी तस्बीर ब्यान करो दश्मलविक। पंज छे जहडे लोकी अल्लाह दिया आयता निशानिया विच जिडिया ओना कोल आचुकिया हन बिना किसे दलील तो चग्रदे हन ओना दे दिला विच वडेयाई दा पूत सवार है, ओस वडेयाई तक पहुंच भी नहीं सक दे। सो तुसी ओना दिया शरार्ता तो अल्लाह दी पनाह मंगदे रहो। बेशक कोहियो सुनन वाला आते वेखन वाला है। पंज सत अकाश ते तर्ती दी रचना मनुखी रचना तो किते वद वड़ा काम है, परंतु वदेरे लोक नहीं जान दे। पंजाट हनना अते सुजाखाई को बराबर नहीं हो सक दे अते ना ही ओ लोक जहडे इमान लियाये अते ओनाने पले कामवी कीते अते बुराई करन वाले बराबर हन। तुसी लोक बहुत ही काट नसीहत ग्रैन कर दे हो। पंज नोई स्विच क्यामत दी कड़ी जरूर आवेगी, परंतु वदेरे लोक इस गल नू नहीं मन दे। छे सिफर तुहडे पालनहार दा फर्मान है कि मैंनू ही पुकारो, मैं तुहडिया दुआमानू कबूल करांगा। सच जानो के जहडे लोक मेरी बंदगी करन तो मू मोर देहनू लोक जलील होके नरक विच प्रवेश करनगे। छे एक अल्ला हो है जिसने तुहडे लई रात बनाई ता जो तुसी इस विच आराम कर सकोन ते दिन बनाया ता जो तुसी वेक सकोन। अल्ला है अपने बंदियां ते क्रिपालता करन वाला है पर बहुते लोक शुकर अदा नहीं कर दे। छे दो इहो अल्ला तुहडा रब है अते हरेक चीज दा पैदा करन वाला है इस तो छुट होर कोई सच्चा इशट नहीं तुसी किदरों बहिकाए जा रहे हो। छे तिन इसे प्रकार ओ लोक वी बह के फिर दे रहे जहडे रब दियां आयता आदेशा दा इंकार करया कर दे सन। छे चार अल्ला हो है जिसने तरतीनू तुहडे लेट ठैरन वाली था अते अकाशनू छात बनाया उसने तुहडिया शकला बनाया ते बहुत ही सोहनिया बनाया उसने तुहानू पाकीजा ते साफ सुथरा रिजग देता अल्ला तुहडा पालन हार है अते बहुत ही जहान दा पालनहार है। जहान दा पालनहार है। फेरो तोहानू बच्चे दे रूप विच मादे गरब चोक कटदा है। फेर तोहानू वदाउंदा है ता जो तुसी अपनी पूरी जवानी नू पहुंच जाओ। फेर वदाउंदा है ता जो तुसी बुड़े हो जाओ। तोहाडे विच्चो कुज इस बुड़ा पे तो पहला ही पूरे हो जान्दे हन। पाव मर जान्दे हो अते ए सब इस लई है ता जो तुसी अपनी नियत उमर तक पहुंच जाओ अते तुसी हकीकत नू समझ सको दश्मलविक। 6-8 तोही जीवन दिन्दा है ओही मौत दिन्दा है फिर जदों किसे कामनू करना चाहूंदा है ता केवल इहो कहन्दा है कि हो जाते ओ हो जान्दा है। 6-9 की तुसी उननू नहीं वेख्या कि जहडे अल्लाह दिया आयता कुरान विच चग्डदे हन। ओ किद्रों फिराय जा रहे हो। 7-0 जहना लोका ने इस किताब कुरान नू चुठलाया अते ओना सिख्यामा नू चुठलाया जिना नाल असी अपने रसूलानू पे जैसी उच्छेती ही हकीकत नू जान लेंगे। 7-1 जदो ओना दिया गर्दना विच संगलते पैरा विच बेडिया होन गिया जिना नाल जकड के ओ कसीटे जान गे। 7-2 पेला ओ बल्दे होय पाणी विच अते फेर नरक दी आग विच सुट दिते जान गे। 7-3 फेर ओना तो पुछया जावेगा के जिना नू तुसी रब्दा शरीक बनाउंदे सी अजयो कि थे हन। 7-4 अल्लाह तो छुट दूजे इशट कि थे हन। ओ, मुशरिक आखनगे के ओता साथोन गुआच गए। असी ता इस तो पहला ही, अल्लाह तो छुट किसे नू भी नहीं पुकार दे सी। अल्लाह का फिरानू इसे तरह कुराहे पाउंदा है। 7-5 किहा जावेगा कि तो हड़ा अंत इसली होया है कि तुसी तरती, ते कमंड करदे सी यते, एंत इसली वी है कि तुसी आकरदे सी। 7-6 हून तुसी नरक विच सदारेन ले उस दे बुहयां विच दाखला हो जाओ। उना हंकार्या ले किनना पैडा टिकाना है। 7-7 है नबी, तुसी तीरज रखो, बेशक अल्लाह दा वादा सच्चा हुन्दा है। जे असी चाहिये ता तुहानू उस अजाब विच्चो कुझ विखा दैये जिस दा असी इहना काफिरा नाल वादा कीता है, जा असी इस तो पहला ही तुहानू मौत दे दैये। अंतनू वो सारे साड़े वल ही परताय जानगे। जदो अल्लाह दा अजाब आउन दा हुकम आ गया, फिर उना दा इंसाफ नाल फैसला कर दित्ता गया ते उस समेच उठे लोग काटे विच रहे। साथ नौ लाहो है जिसने तोहडे ली मवेशी पैदा कीते, इहन विच्चो कुझ दी तुसी सवारी कर दे हो अते कुझ नू तुसी खांदे हो। आठ सिफर उना मवेश्यान विच तोहडे ली होर वी कई लाब हन। तुसी उना ते सवार हो के अपनी उस्था तक पहुंच दे हो जिस दी चाहत तोहडे दिला विच हुंदी है। तुसी बेडिया ते वी सवार हुंदे हो। आठ एक ओ अलाह तोहानू अपनिया निशानिया विखांदा है। तुसी अलाह दिया केडिया केडिया निशानिया दा इनकार करोगे। आठ दो की ओना इनकारियां ने तर्ती दी सैर नहीं कीती, फेर ओ वेक दे के ओना इनकारियां दा अंत के हो जहा होया सी, जहडे होना तो पहला होये सी। ओ गिंती विच्वी इहनातों किते वद सन अते वदेरे शक्तिशाली सन अते तर्ती उत्ते छड़े होए चिन्ना पक्खोवी इहनातों वादू सन. ओ लोक जो भी करदे सनों ओना दे किसे कम नहीं आया. अठ तिन जदों वी ओना लोका कोल ओना दे रसूल सपश्ट परमान लेके आउंदेता ओ अपने ही चूठे ग्यान उत्ते हंकार करदे रहे जहडा ग्यान ओना दे कोल सी. अंत जिस अजाब दो मखौल करया करदे सी उसने ओनानू आके रिया. आठ चार जदों उना ने साड़ा अजाब वेख्याता आखन लगगे कि असी कोईक अलाह उत्ते इमान लियाए हां अते जिना नू असी उस दा साजी बणाउंदे सी असी उना सब दा इनकार करदे हां. आठ पांज परन्तु जदों उना ने साड़ा अजाब वेख्याता उना दे इमान लियाओन ने उनानू कुझ भी लाव नहीं दित्ता. इहो अल्लाह दा नियत तरीका है जहड़ा उस दे बंद्यां विच सदा तो लागू है अते उस समें इनकारी काटे विच पैगए.